jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना के चौबीस सौ निन्यानवे केस मिले, बयालीस सौ छियासठ हुए स्वस्थ, छः की हुई मृत्यु, एक्टिव केस उनतीस हजार नौ सौ सतहत्तर। Jharkhand में कोरोना के चौबीस सौ निन्यानवे केस मिले हैं, जो Ranchi से पाँच सौ चौरासी, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ इक्यानवे, हजारीबाग सत्ताईस, बोकारो एक सौ बत्तीस, धनबाद तिहत्तर, रामगढ़ तीस, पश्चिमी सिंहभूम छप्पन, कोडरमा तैंतीस, पलामू सतासी, देवघर सतासी, गुमला पचपन, गिरिडीह तेरह, खूंटी एक सौ ग्यारह, लातेहार उनचास, सिमडेगा इकतीस, सरायकेला खरसावां तिरानवे, गढ़वा उनतीस, लोहरदगा इकतीस, चतरा एक सौ, गोड्डा इकहत्तर, जामताड़ा ग्यारह, dumka एक सौ पैंसठ, साहिबगंज सैंतीस और पाकुड़ से तीन मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में छह मरीज की मौत भी हुई है। वहीं एक्टिव केस की संख्या उनतीस हजार नौ सौ सतहत्तर पर पहुंच गई है। Jharkhand के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। Ranchi ग्यारह हजार आठ सौ चार, पूर्वी सिंहभूम सड़सठ सौ पचासी, हजारीबाग दो हजार तैंतालीस, बोकारो सात सौ चौंसठ, धनबाद पाँच सौ चार, रामगढ़ नौ सौ बारह, पश्चिमी सिंहभूम छः सौ पैंतालीस, कोडरमा तीन सौ इक्यानवे, पलामू नौ सौ अड़तालीस, देवघर छः सौ बाईस, गुमला तीन सौ छियालीस, गिरिडीह एक सौ ग्यारह, खूंटी चार सौ छत्तीस, लातेहार दो सौ सोलह, सिमडेगा दो सौ तैंतीस, सरायकेला खरसावां पाँच सौ पचास, गढ़वा तीन सौ चौंतीस, लोहरदगा तीन सौ पैंसठ, चतरा सात सौ छियासी, गोड्डा पाँच सौ इकतीस, जामताड़ा दो सौ सत्रह, dumka चार सौ चार, साहिबगंज दो सौ बारह, पाकुड़ से एक सौ पचासी मरीज एक्टिव हैं। Jharkhand में बीस सूत्री के बाद अब गठित की जाएगी पंद्रह सूत्री कमेटी। Jharkhand में सरकार की बीस सूत्री कमेटी के गठन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद अब पंद्रह सूत्री कमेटी और निगरानी समिति के गठन की प्रक्रिया शुरू होगी। बता दें बीस सूत्री कमेटी के गठन की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। इस सप्ताह तक बचे जिलों में कमेटी के गठन कर लिए जाने की उम्मीद है। इसके बाद राज्य में पंद्रह सूत्री कमेटी के गठन की प्रक्रिया शुरू होगी। बता दें जिला स्तर पर पंद्रह सूत्री कमेटी का गठन किया जाएगा। इसमें चार अल्पसंख्यक कार्यकर्ता सदस्य के रूप में शामिल होंगे। इसमें मुस्लिम, ईसाई समेत अन्य अल्पसंख्यक कार्यकर्ता शामिल हो सकेंगे। वहीं निगरानी समिति जिला और प्रखंड स्तर पर होगी। इसमें दोनों जगहों पर छह छह सामाजिक व्यक्ति सदस्य होंगे। इनकी जानकारी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने दी। जेपीएससी मेंस के लिए आज से एडमिट कार्ड होगा डाउनलोड। जेपीएससी की सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं सिविल सेवा मुख्य परीक्षा के लिए 18 जनवरी 2022 से एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। बता दें आयोग ने सोमवार को इसकी सूचना जारी कर दी है। एडमिट कार्ड सभी पत्र के लिए उपस्थिति पत्रक व दिशा निर्देश आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड करना होगा। डाक द्वारा एडमिट कार्ड घर नहीं भेजा जाएगा। इसके लिए अपनी जन्मतिथि व पीटी का रोल नंबर डालकर एडमिट कार्ड उपस्थिति पत्र व निर्देशानुसार डाउनलोड कर सकेंगे।
Jharkhand के चार लाख चापानलों व जल स्रोतों की जल्द होगी सैटेलाइट मैपिंग। राज्य के चार लाख से अधिक चापानल पेयजल विभाग की जल आपूर्ति योजनाओं व जल स्रोतों की सैटेलाइट से मैपिंग का काम फरवरी माह से शुरू होगा। बता दें, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने इसे लेकर दिसंबर में Ranchi, रामगढ़ व रामगढ़ जिले में पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया था। विभागीय अधिकारियों के अनुसार इस माह के अंदर प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा। इसके बाद राज्य के सभी जिलों में सैटेलाइट मैपिंग का काम शुरू होगा। बता दें, प्रदेश में जल सहिया के सहयोग से एक एक हैंडपंप का सर्वे कराया जाएगा। जल सहिया अपनी रिपोर्ट में बताएंगे कि हैंडपंप किस योजना के तहत लगाया गया है, हैंडपंप की गहराई क्या है और मरम्मत कब कब हुई, हैंडपंप सिंगल विलेज स्कीम का है या मल्टी विलेज स्कीम का, पूरी जानकारी देंगे। किसान घर बैठे कर सकेंगे पशुधन स्कीम के लिए आवेदन। सीएम पशुधन स्कीम के लिए ऐप से आवेदन दिया जा सकेगा। बता दें, पशुपालन विभाग मोबाइल ऐप विकसित कर रहा है, इससे किसान स्कीम का लाभ लेने के लिए आवेदन कर सकेंगे। बता दें, आवेदन पंचायत स्तर से ही तैयार होगा, लेकिन यह सब सीधे मोबाइल ऐप से होगा। इससे स्कीम के संचालन में भी सुविधा होगी। पशुपालन विभाग के निदेशक शशि प्रकाश झा के अनुसार जल्द ही यह ऐप तैयार हो जाएगा। इसके बाद किसानों के साथ साथ अधिकारियों को भी सुविधा होगी। पीएम गति शक्ति योजना के लिए Jharkhand में बनेगा मास्टर प्लान। प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना के तहत Jharkhand में मास्टर प्लान बनेगा। बता दें, इसके लिए मुख्य सचिव की अध्यक्षता में कमेटी बनेगी। Jharkhand इसकी तैयारी कर रहा है। पिछले दिनों केंद्र सरकार के साथ हुई बैठक में Jharkhand से नोडल अफसर दिव्यांशु झा शामिल हुए थे। बता दें, इसमें मास्टर प्लान बनाने के लिए Jharkhand को कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। गति शक्ति योजना एक मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाने के लिए है, जिसमें पूरे देश के सड़क, जल और रेल मार्ग पर एक लाख करोड़ खर्च किए जाने हैं। बता दें, गति शक्ति योजना 15 अगस्त 2021 को प्रधानमंत्री ने घोषणा की थी। कोरोना टीका का दोनों डोज ले चुके लोग कम हो रहे संक्रमित। Jharkhand में कोरोना की तीसरी लहर के बीच स्वास्थ्य विभाग द्वारा दिए गए संक्रमितों के आंकड़े इसकी गवाही दे रहा है कि ये आंकड़े बताते हैं कि कोरोना वैक्सीन के दोनों डोज ले चुके कई लोग तीसरी लहर में संक्रमित हुए, लेकिन ऐसे लोग की संख्या कुल संक्रमितों के अनुपात में बेहद कम है। बता दें, वैक्सीन का केवल पहला डोज लेने वाले के बाद संक्रमित होने वालों की संख्या भी तीसरी लहर में संक्रमित की कुल लोगों के मुकाबले काफ़ी कम है। कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर में 25 दिसंबर से 16 जनवरी 22 तक राज्य भर में इकसठ लोगों की मौत हो चुकी है। इसमें से 12 संक्रमितों की मौत अस्पताल में भर्ती होने के 48 घंटे के अंदर हुई। वहीं 11 संक्रमितों की मौत बहत्तर घंटे के अंदर और 21 की मौत अस्पताल में भर्ती होने के बहत्तर घंटे के बाद हुई है।
देवघर का एक गांव जहां एक सौ निन्यानवे एकड़ में नहीं जलता है चिराग। Jharkhand में कई जगह एक एक इंच की जमीन के लिए लोग एक दूसरे की जान ले ले रहे हैं। बता दें, देवघर में जमीन विवाद को लेकर अक्सर बड़ी घटनाएं होती रहती है, लेकिन देवघर से मात्र 15 किलोमीटर की दूर पर एक ऐसा गांव है जहां एक सौ निन्यानवे एकड़ पैतृक जमीन रहने के बाद भी पूरे गांव में एक मकान तक नहीं है। बता दें, कोई इस जमीन पर मकान की नींव तक नहीं खोदना चाहता। बता दें, मोहनपुर प्रखंड की कटवन पंचायत स्थित मठैया गांव में कोई आबादी नहीं है। लोग केवल जमीन को खेती के उपयोग में लाते हैं। अंधविश्वास यह है कि यहाँ मकान की नींव डालने पर घर में किसी की मृत्यु हो जाती है। लातेहार की महिला डॉक्टर का अपहरण। चंदवा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की चिकित्सा डॉक्टर नीलिमा कुमारी का अपहरण करने और फिर अढ़ाई लाख की फिरौती वसूले जाने का मामला उजागर हुआ है। बता दें, महिला चिकित्सक ने खुद इसकी पुष्टि करते हुए बताया कि 12 जनवरी की शाम में उनका अपहरण हुआ था। उन्हें चंदवा से वाहन पर रामगढ़ ले जाया गया। रात में रामगढ़ में रखा गया, फिर दूसरे दिन गुरुवार को पैसे लेकर Ranchi में छोड़ा गया। इसके बाद वह किसी तरह वहां से चंदवा आई। वह घबराई हुई थी, इसलिए उन्होंने तत्काल पुलिस को घटना की जानकारी नहीं दी। उन्होंने चंदवा थाना में आवेदन देकर जांच की मांग की है। पुलिस निरीक्षक सह थाना प्रभारी आशुतोष कुमार ने भी बताया कि मामले से संबंधित आवेदन मिला है। Jharkhand में 22 जनवरी से बारिश। कड़ाके की ठंड से जूझ रहे Jharkhand में एक बार फिर मौसम का मिजाज बिगड़ने वाला है। बता दें, मौसम विभाग ने इसकी चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग ने कहा है कि एक बार फिर पश्चिमी विक्षोभ ने दस्तक दे दी है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आदि पहाड़ी इलाकों में बारिश और बर्फबारी की संभावना है। इसका असर Jharkhand में भी दिखेगा। मौसम विभाग के अनुसार आगामी 22 जनवरी 2022 से राजधानी Ranchi सहित Jharkhand के अन्य इलाकों में बादल छाने लगेंगे। वहीं 23 जनवरी से Jharkhand में बारिश शुरू होने की संभावना है। रामगढ़ एसडीपीओ और उनकी पत्नी के बीच विवाद पहुंचा महिला आयोग। रामगढ़ अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी किशोर कुमार रजक व उनकी पत्नी वर्षा श्रीवास्तव के बीच घरेलू विवाद में मारपीट का मामला गहराता जा रहा है। बता दें, मामले को राष्ट्रीय महिला आयोग ने भी संज्ञान लिया है। महिला आयोग की टीम मामले की जांच के लिए रामगढ़ आएगी। करीब पाँच साल पहले जब किशोर कुमार रजक रामगढ़ में प्रशिक्षु डीएसपी थे तो उस वक्त भी पत्नी के साथ हुए मारपीट मामले में जांच करने राज्य महिला आयोग की टीम रामगढ़ आई थी। बता दें, महिला आयोग की मध्यस्थता में ही दोनों के बीच समझौता हुआ था। 23 जनवरी को होने वाली नेतरहाट प्रवेश परीक्षा स्थगित। कोरोना संक्रमण को देखते हुए 23 जनवरी को आयोजित होने वाली नेतरहाट प्रवेश परीक्षा अगले आदेश तक के लिए स्थगित कर दी गई है। बता दें, लातेहार स्थित नेतरहाट आवासीय विद्यालय में कक्षा छः में नामांकन के लिए यह प्रवेश परीक्षा सभी प्रमंडल मुख्यालयों में आयोजित होने वाली थी।
विद्यालय के प्राचार्य डॉक्टर संतोष कुमार सिंह ने परीक्षा स्थगित किए जाने की सूचना जारी करते हुए कहा कि परीक्षा संबंधित अपडेट सूचनाएं विद्यालय की वेबसाइट या अखबारों के माध्यम से बाद में दी जाएगी। कोरोना के कारण इस बार भी कक्षा छः में नामांकन के लिए एक ही परीक्षा आयोजित होनी थी। इसके लिए पांचों प्रमंडल मुख्यालयों में केंद्र बनाए गए थे। झारखंड पुलिस एसोसिएशन अपनी मांगों पर अड़ा। झारखंड पुलिस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री hemant Soren को तीन अलग अलग पत्र लिखकर अपनी लंबित मांगों से अवगत कराया है। बता दें, एसोसिएशन अपनी मांगों पर अड़ा हुआ है। एसोसिएशन की मांगों में सीमित विभागीय प्रतियोगिता परीक्षा की अधिसूचित नियमावली को समाप्त करना, सातवें वेतन आयोग की अनुशंसा के अनुसार भत्ता देना व 20 दिनों का क्षतिपूर्ति अवकाश लागू करना शामिल है। एसोसिएशन ने अपने पत्र में बताया है कि समिति विभागीय प्रतियोगिता परीक्षा की अधिसूचित नियमावली के समाप्त नहीं होने से सहायक अवर निरीक्षक कोटि के पदाधिकारियों की प्रोन्नति नहीं हो पा रही है। हजारीबाग जिला परिवहन विभाग हजारों ट्रक मालिकों पर करेगा केस। हजारीबाग जिला परिवहन विभाग दो सौ संतानवे एक्सकवेटर व एक हज़ार से अधिक ट्रक मालिकों पर सर्टिफिकेट केस की तैयारी कर रहा है। बता दें, टैक्स डिफॉल्टर होने के बाद विभाग ने इन्हें नोटिस जारी कर दिया है। इन पर करीब पाँच करोड़ से अधिक का टैक्स बकाया है। 22 जनवरी तक सभी को टैक्स जमा करने का निर्देश भी दिया गया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.